हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप VOLUME PROFILE एंड वॉल्यूम दोनों को यूज करते हुए हम INTRADAY TRADING कैसे कर सकते हैं। और यहाँ पे जो हम INTRADAY TRADING करेंगे वो आप निफ्टी और बैंक निफ्टी में तो कर ही सकते हैं, इसके साथ साथ आप स्टॉक्स में भी INTRADAY TRADING कर सकते हैं using volume and VOLUME PROFILE। वो हम कैसे कर सकते हैं चलिए सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका देख सकते हैं बैंक निफ्टी नवंबर फ्यूचर वाला चार्ट है और टाइम फ्रेम आप यहाँ पे देख सकते हैं ये 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, जिसके बेसिस पे आप INTRADAY TRADING आसानी से कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने दो इंडिकेटर का इस्तेमाल किया। सबसे पहले यहाँ पे हमने वॉल्यूम का इस्तेमाल किया जो कि आप नीचे देख सकते हैं, ये रहा आपका वॉल्यूम। दूसरा जो हमने यहाँ पे इस्तेमाल किया है वो है आपका VOLUME PROFILE, जो कि आप देख सकते हैं राइट हैंड साइड में आपको क्लियर कट दिख जाएगा, ये रहा आपका VOLUME PROFILE। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं कि वॉल्यूम और VOLUME PROFILE में डिफरेंसेस क्या है। दोनों आपका वॉल्यूम ही है लेकिन दोनों अलग-अलग चीज़ को डिनोट करता है। सबसे पहले वॉल्यूम हमें बताता है कि किसी पार्टिकुलर टाइम पे हमें कितना वॉल्यूम देखने को मिल रहा है, जबकि VOLUME PROFILE इसके अगेंस्ट ये बताता है कि किसी पार्टिकुलर प्राइस पे कितना ज़्यादा वॉल्यूम है। मतलब ये किसी प्राइस पे वॉल्यूम को डिनोट करता है। और वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो ये किसी पर्टिकुलर टाइम पे कितना वॉल्यूम है वो हमें डिनोट करता है। यानी वॉल्यूम हमें टाइम को रेफरेंस को लेके बताता है, जबकि VOLUME PROFILE हमें प्राइस को रेफरेंस को लेके ये हमें बताता है। तो उम्मीद करते हैं कि दोनों के बीच में आपको डिफरेंसेस समझ में आ गया होगा। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल से और ज़्यादा आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। यहाँ पे हम बैंक निफ्टी पे आते हैं और अगर आप यहाँ पे फोर्थ नवंबर 2022 की बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे सबसे हाईएस्ट वॉल्यूम हमें कहाँ पे देखने को मिल रहा है, VOLUME PROFILE की अगर हम बात करें, यानी VOLUME PROFILE कहाँ पे सबसे ज़्यादा थिक है, तो आपको ये थिक दिख रहा है 41,400 से लेके 41,500, यानी ये जो 100 पॉइंट का रेंज है इसी 100 पॉइंट के रेंज में हमें VOLUME PROFILE सबसे ज़्यादा थिक दिख रहा है। और आपको जहाँ पे VOLUME PROFILE थिक है उसी पे फोकस करना है। और ये जो VOLUME PROFILE का जो रेंज होता है ये क्या काम करता है, ये आइदर आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा या फिर रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। और काफ़ी हद तक चांस है कि प्राइस आपको यहाँ पे आता हुआ दिखेगा, मतलब ये जो लेवल है ये आपका काफ़ी हद तक मैग्नेट के रूप में भी काम करता हुआ दिखता है। कैसे दिखता है वो आपको समझने की जरूरत है। अब देखिए, हमने आपको बताया था फोर्थ ऑफ नवंबर 2022 की बात करें, प्राइस आपका इसके ऊपर ओपन हुआ है, लेकिन इसके ऊपर टिक नहीं पाया, अल्टीमेटली प्राइस आपका नीचे आया। लेकिन कई बार अटेम्प्ट किया है इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर जाने का, लेकिन अल्टीमेटली ब्रेक नहीं कर पाया और यहाँ पे प्राइस आपका एक रेंज पकड़ लिया। मतलब अभी भी ये जो हर्डल है वो हमारे लिए क्या काम कर रहा है, रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। अब यहाँ पे देखिए इस रेंज को ब्रेक करके ऊपर निकला है और यहाँ पे वॉल्यूम के तरफ से भी सपोर्ट मिला है, लेकिन अल्टीमेटली ये जो रेंज था आपका 41,400 से लेके 500, जो कि आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था कहाँ पे, VOLUME PROFILE पे, उसको ब्रेक नहीं कर पाया है। तो आप चाहो तो इस वॉल्यूम के बेसिस पे हम यहाँ पे एंट्री ले सकते थे, लेकिन ये काम कब हुआ है, ये काम हुआ है आपका मार्केट क्लोजिंग के टाइम, यानी मार्केट क्लोजिंग में सिर्फ आपका 20 मिनट का टाइम रह गया तब जाके आपका ये काम हुआ है। और अगर हम वॉल्यूम और VOLUME PROFILE दोनों को यूज करते हैं तो एटलीस्ट इसके नज़दीकी VOLUME PROFILE का हर्डल है, मतलब हम इसके ऊपर निकलने के बाद ही बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। इसके बीच में छोटा सा रेंज है, यही छोटा सा हमारा प्रॉफिट पॉइंट बनेगा जो कि काफ़ी छोटा सा होगा और लगभग रिस्क या फिर एसएल भी हमें इसी के बराबर ही रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो हम ट्रेड लेके फंस सकते थे इससे भी हम बच सकते हैं। कैसे बच सकते हैं? वॉल्यूम और VOLUME PROFILE दोनों को एक साथ यूज करते हुए। अब अगले दिन क्या हुआ है, सेवन्थ ऑफ नवंबर की बात कर ले, प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ है और ये गैप अप कहाँ पे ओपन हुआ है, 41,800 के आसपास ओपन हुआ है। अब यहाँ पे अगर हम VOLUME PROFILE को देखते हैं तो VOLUME PROFILE यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे VOLUME PROFILE काफ़ी ज़्यादा थिन है। VOLUME PROFILE थिन होने का मतलब क्या है कि यहाँ पे जो उसको सपोर्ट मिलना चाहिए था वो सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है। अल्टीमेटली इतना ज़्यादा प्राइस जाने के बावजूद भी VOLUME PROFILE थिक कहाँ पे है, इसी लेवल के आसपास, यानी 41,500 के करीब ही ये हमें थिक देखने को मिल रहा है। मतलब इतना ज़्यादा ऊपर प्राइस जाने के बावजूद भी सपोर्ट लेवल वहीं पे बना हुआ है, यानी यही हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। अब इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि अल्टीमेटली प्राइस अगर यहाँ से नीचे आता है तो इस लेवल पे जरूर आएगा, ये लेवल जो सपोर्ट लेवल है इसके करीब जरूर आएगा। तो यहाँ पे दो काम किया जा सकता है। अगर आप रिस्क लेने को तैयार हो तो जैसे यहाँ पे प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट हुआ, सेल साइड की तरफ जा सकते हो इस पॉइंट को एसएल के रूप में रख के, और ये जो पॉइंट है ये हमारे लिए क्या काम करेगा, टारगेट के रूप में काम करेगा। पहला ट्रेड ये हो सकता है। दूसरा ट्रेड, अगर प्राइस इसके करीब आता है और ये जो हमारे लिए रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था वो सपोर्ट के रूप में कन्वर्ट हो गया गैप अप ओपन होते ही। अब इस सपोर्ट लेवल से वापस प्राइस ऊपर जा सकता है अगर वॉल्यूम की तरफ से सपोर्ट मिला तो। तो यहाँ पे आप बाई साइड की तरफ एंट्री भी ले सकते हो जो कि काफ़ी ज़्यादा सेफ होगा, और ये लोएस्ट पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा वापस से इसी टारगेट प्राइस के लिए जहां से प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट किया था। तो देखिए जैसे प्राइस आपका नीचे आया उसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम भी आपका इंक्रीज होता हुआ दिखा और VOLUME PROFILE पे तो सपोर्ट लेवल दिख ही रहा है। तो यहाँ पे हम इसके आसपास लगभग 41,550 के करीब हम क्या कर सकते हैं, एंट्री ले सकते हैं। किस तरफ, बाई साइड की तरफ, for the target price of 41,800 या फिर 41,700 तक के टारगेट प्राइस के लिए भी जा सकते थे। और अल्टीमेटली ये ऊपर गया और इस टारगेट प्राइस को हिट किया। तो इस तरीके से हम क्या करें, हम प्राइस एक्शन को भी यहाँ पे रीड करेंगे तो और ज़्यादा एक्यूरेसी आएगा, लेकिन यहाँ पे हम वॉल्यूम और VOLUME PROFILE दोनों की मदद ले रहे हैं और दोनों की मदद लेते हुए ऐसे ही आप चाहो तो निफ्टी में भी ट्रेड ले सकते हो और बैंक निफ्टी मैंने आपको बताया ऐसे ही आपको ट्रेड लेना है। तो अगर आप दोनों को एक साथ ऐड करोगे तो आपको किस पर्टिकुलर टाइम में और किस पर्टिकुलर प्राइस पे कितना ज़्यादा वॉल्यूम है वो आइडिया मिल जाएगा और वो आइडिया मिल जाता है तो हमें ट्रेड लेना थोड़ा सा आसान हो जाता है, जैसे यहाँ पे हमें आसान होता हुआ दिख गया है। तो इस तरीके से निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों में ट्रेड ले सकते हैं। यहाँ पे आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको ऐसे ही टेक्निकल एनालिसिस सीखना है या फिर वॉल्यूम को कैसे इस्तेमाल करते हैं या फिर डिफरेंट इंडिकेटर का हम कैसे यूज कर सकते हैं सही तरीके से, तो उसके लिए हमने डिटेल्ड कोर्स लॉन्च किया है, उसको आप देख सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वहाँ पे हमने फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में भी बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक बनाया और हमने इस तरीके से बताया कि आप वो सब देखने के बाद एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं। तो आप एक बार हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर देखिए, अगर आपको पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं, वहाँ पे आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन मिलेगा और आप वो सब कुछ देख के स्टॉक मार्केट में अपना कैरियर भी बना सकते हैं अगर आपको लगता है तो। तो यहाँ पे अब हम दूसरे स्टॉक्स पे आते हैं, अब हम स्टॉक्स को देखते हैं। तो इसी तरीके से निफ्टी बैंक निफ्टी में आप ट्रेड कर सकते हैं। अब स्टॉक्स में हम वॉल्यूम और VOLUME PROFILE को यूज करते हुए कैसे ट्रेड करेंगे वो यहाँ पे सीखने की जरूरत है। और यहाँ पे हम आ गए नेस्ले इंडिया के चार्ट पे और ये भी आपका 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, जिसके बेसिस पे हम आसानी से INTRADAY TRADING, BTST TRADING या फिर वीकली बेसिस पे स्विंग ट्रेडिंग या पोजिशनल ट्रेडिंग भी किया जा सकता है। अब यहाँ पे हम फोर्थ ऑफ नवंबर की बात कर लेते हैं। फोर्थ ऑफ नवंबर को प्राइस आपका स्लाइटली ऊपर गया है और जहां पे सबसे ज़्यादा वॉल्यूम थिक है वही लेवल पे जाके प्राइस रुका, यानी ये जो लेवल है ये अभी भी हमारे लिए क्या काम कर रहा है, रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है VOLUME PROFILE का ये रेंज। और मैंने आपको पहले ही बताया था कि VOLUME PROFILE को उसी जगह पे जाना जहां पे VOLUME PROFILE थिक हो, जहां पे VOLUME PROFILE थिक है मतलब यहाँ पे कोई सपोर्ट लेवल नहीं है और यहाँ पे भी कोई सपोर्ट लेवल हमें मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। और उस दिन पूरे दिन फोर्थ ऑफ नवंबर की बात कर ले तो इसी को हर्डल के रूप में मान के ये ट्रेड करता हुआ दिख रहा था। उसके बाद सेवन्थ ऑफ नवंबर को यहाँ पे भी ब्रेकआउट देखने को मिला, यानी ये जो रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था वो हमारे लिए क्या कन्वर्ट हो गया, सपोर्ट के रूप में कन्वर्ट हो गया और प्राइस आपका अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखा दिया। अब वापस से सेम स्टोरी रिपीट हुआ जो बैंक निफ्टी में रिपीट हुआ था। जो VOLUME PROFILE है यहाँ पे काफी ज्यादा थिन है, मतलब यहाँ पे इसे कोई सपोर्ट मिलता हुआ नहीं दिख रहा। अल्टीमेटली इतना ज्यादा ऊपर जाने के बावजूद भी सपोर्ट जो डेवलप हो रहा है इसी लेवल के आसपास सबसे ज़्यादा हमें VOLUME PROFILE यहीं पे दिख रहा है। मतलब अगर प्राइस यहाँ से गिरा तो इस लेवल पे आता हुआ दिखेगा, यानी अगर आप रिस्क लेने को तैयार है तो इस पॉइंट को एसएल या फिर इस पॉइंट को एसएल के रूप में ट्वीट करके यहाँ पे आप एंट्री ले सकते हैं, किस तरफ, सेल साइड की तरफ। और यहाँ पे देख सकते हैं स्लाइटली निगेटिव वॉल्यूम भी आया, यानी वॉल्यूम की तरफ से भी यहाँ पे हमें टाइम टू टाइम सपोर्ट मिलता हुआ जा रहा। वॉल्यूम हम सिर्फ कंफर्मेशन के लिए यूज करेंगे, जहाँ पे हम ट्रेड ले रहे हैं वहाँ पे हम कंफर्म करेंगे कि निगेटिव या पॉजिटिव वॉल्यूम है या फिर नहीं है। फिर प्राइस अल्टीमेटली नीचे आया और इस लेवल को हिट किया, जैसे यहाँ पे हिट करेगा हम एग्जिट हो जाएंगे। अब दोबारा एंट्री हम कैसे ले सकते हैं, ये हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करा। अब सपोर्ट से प्राइस अगर वापस से ऊपर लौटता है विद वॉल्यूम, देखिए यहाँ पे वॉल्यूम आया, प्राइस ऊपर लौटा है, तो यहीं के आसपास हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ये हमारा टारगेट प्राइस होगा, ये भी हमारा टारगेट प्राइस होगा। दोनों को हिट नहीं किया लेकिन अल्टीमेटली ऊपर में ही क्लोजिंग दिया, यानी एनी how यहाँ पे हम प्रॉफिट में ही रहेंगे। तो इस तरीके से आप चाहे तो स्टॉक्स में या फिर निफ्टी में या फिर आप बैंक निफ्टी में भी वॉल्यूम और VOLUME PROFILE को यूज करते हुए आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं। ये काफ़ी सिंपल सा तरीका है, लेकिन मोस्टली लोग यूज करना नहीं जानते हैं या फिर यूज करना नहीं चाहते हैं। आपको दोनों को एक साथ यूज करना है और आपको पता चल जाएगा कि किस पार्टिकुलर टाइम पे और किस पार्टिकुलर प्राइस पे कितना ज़्यादा वॉल्यूम है, और इससे आपको ट्रेड लेने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। तो उम्मीद करते हैं यह सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया है प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।